जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे Gyan RBL YouTube channel पर। साथियों, आपको पता है कि आपके जो पुलिस के एग्जाम लगे हुए हैं उसके लिए हम स्पेशल हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ा रहे हैं और वही चीज़ें हम पढ़ रहे हैं जो कि आपके एग्ज़ाम में आने की संभावनाएं हैं। तो चलिए साथियों, आज ये पांचवा वीडियो है, इसको शुरू करते हैं। उसके पहले मैं आपको बता दूं कि साथियों, जो पुलिस का आपका देखिए सामान्य ज्ञान का सिलेबस हमने पूरा कराया है। देखिए ये वाली चीज़ें हमने बहुविकल्पीय टाइप में कराया और ये वाली जो स्टैटिक वाली चीज़ें हैं इसको हमने पूरा विस्तृत से करवाया हुआ है, ठीक है। तो कैसे आपको मिलेगा और उसके अलावा संपूर्ण हिंदी हमने पढ़ाई, कहाँ पर जाना होगा आपको, तो आपको जाना होगा हमारे प्ले लिस्ट में। देखिए ये दिखेगा UP police 2024 GK and GS, इसमें आपको यूपी स्पेशल के भी क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है, यूपी करंट मिल जाएगा, उत्तर प्रदेश की योजनाएं मिल जाएंगी, पूरा स्टैटिक जीके मिल जाएगा और हिंदी साहित्य भी हम इसी प्ले लिस्ट में डाले दे रहे हैं। तो इसको पढ़ लीजिएगा बहुत ही शानदार तरीके से। उसके अलावा दोस्तों ये संपूर्ण हिंदी यहाँ से आपको मिल जाएगा, ठीक है। और एक चीज़ बता दूँ आपको कि देखिए हमारी ये स्टैटिक ई बुक है, फिफ्टी रुपीज़ में आपको मिल जाएगी। कहाँ से? हमारे Gyan RBL ऐप पर जा करके इसको आप परचेस कर सकते हैं, ठीक है। इतने सारे चीज़ें आपको मिल जाएंगी, सारे सारे चैप्टर आपको इसी में मिल जाएंगे PDF स्वरूप में, ठीक है। तो जाइए, या फिर दोस्तों इस नंबर पर आप फ़ोन पे करके दोस्तों स्क्रीनशॉट भेज के व्हाट्सअप से ये हमसे प्राप्त कर सकते हैं, या डायरेक्ट आप अगर दोस्तों जाएंगे हमारे ऐप से, Gyan RBL ऐप से, तो वहाँ से दोस्तों आप ये डायरेक्ट परचेस कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, और इसकी दोस्तों आप प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। तो साथियों आपको पता है इसके पहले वाले वीडियो तक हमने पूरा आदिकाल देख लिया था। आज हमारा जो टॉपिक होगा भक्तिकाल के बारे में हम बहुत ही शानदार तरीके से देखने वाले हैं, ठीक है। तो भक्तकाल से जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकते हैं उनके बारे में बहुत ही शानदार तरीके से हम देखने वाले हैं, ठीक है। आपको बता दें जो ये ई बुक है आपकी हिंदी साहित्य के इतिहास की, ये आपको फिफ्टी रुपीज़ में मिल जाएगी, ऐप से भी ले सकते हैं और जिस तरीके से आप चाहें वैसे आप इसको परचेज कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए भक्तिकाल देखते हैं। देखिए भक्तिकाल में कुछ विद्वानों के अनुसार जो दोस्तों आपके समय दिया गया है कब से कब तक है, तो मगर आपको ये वाला जरूर याद रखना है, ये वाला आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार दोस्तों कितना है, तेरह सौ पचहत्तर से लेकर के सत्रह सौ विक्रम संवत तक दोस्तों ये बताया गया है, ठीक है। ये ये वाला आपको याद रखना है, ये आपको पूछा जाएगा यही बताना, ठीक है। तेरह सौ पचहत्तर से लेकर के सत्रह सौ ईस्वी तक, ठीक। भक्तकाल को ही हम पूर्व मध्यकाल भी कहते हैं, क्या बोलते हैं, पूर्व मध्यकाल, ठीक है, याद रखेंगे। और एक चीज़ याद रख लेंगे कि हिंदी में भक्ति साहित्य की परंपरा का प्रवर्तक किसको मानते हैं, नामदेव जी को हम भक्ति साहित्य की परंपरा का प्रवर्तक मानते हैं। और भक्ति शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिला, तो श्वेताश्वतर उपनिषद में ये मिलता है, ठीक है। ये चीज़ें याद रखें। अब देखिए बहुत से लोगों की ये देखिए आपको कथन दे देता, किसका कथन है, तो देखिए जो भक्ति काल है इसको जॉर्ज ग्रियर्सन ने क्या बोला कि ये ईसाइयत की देन है, ईसाई लोग आए उसकी वजह से दोस्तों। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने क्या बोला, इस्लामी आक्रमण की प्रतिक्रिया है भक्ति काल, ठीक है। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने क्या बोला, भारतीय चिंतन धारा का स्वाभाविक विकास है, है ना। इसी तरीके से दोस्तों इन सभी लोगों ने अपने अपनी चीज़ें बताई हैं, ठीक है। आपके लिए ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि किसने इसको क्या कहा, तो जॉर्ज ग्रियर्सन ने भक्ति काल को हिंदी साहित्य का स्वर्णयुग कहा। दोस्तों ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। आपसे पूछेगा कि हिंदी साहित्य का स्वर्णयुग किसको कहते हैं, आप बताइएगा भक्तिकाल को। हिंदी साहित्य का स्वर्णयुग भक्तिकाल को इसने कहा था, आप बताइएगा जॉर्ज ग्रियर्सन ने, ठीक है। ऐसे भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनेंगे, ठीक है। और आपसे पूछेगा कि डॉक्टर राम राम विलास शर्मा ने क्या बोला भक्तिकाल को, तो आप बताइएगा इन्होंने भक्तिकाल को लोक जागरण काल कहा। वहीं हजारी प्रसाद हजारी प्रसाद जी ने क्या बोला है, इन्होंने लोक जागरण इन्होंने भी कहा है, ठीक है। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इसको भक्तिकाल कहा। किसने कहा है भक्तिकाल? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने, ठीक है। अब देखिए ये चीज़ें आपको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें। अब देखिए आप भक्तिकाल को कितने भागों में बांटेंगे, दो भागों में, निर्गुण काव्यधारा और सगुण काव्यधारा। देखिएगा समझिएगा, जो भक्त काल है उसके अगर विभाजन हम बोलेंगे तो पहला हो जाएगा निर्गुण काव्यधारा, निर्गुण काव्यधारा, ठीक है, निर्गुण काव्यधारा, और दूसरा हो जाएगा सगुण काव्यधारा, सगुण काव्यधारा, सगुण काव्यधारा, समझिएगा। अब दोस्तों निर्गुण को भी हम दो भागों में बांट देंगे, संत काव्यधारा और सूफी काव्यधारा। संत में दोस्तों हाँ हिंदू वाले और सूफी में मुस्लिम वाले, ठीक है। तो संत काव्यधारा, सूफी काव्यधारा निर्गुण में आ जाएंगे। और सगुण भी दो भागों में बटेगा आपका दोस्तों, कौन कौन से, तो आपको बता दें राम रामाश्रयी और कृष्णाश्रयी ना, राम भक्त वाले, राम को मानने वाले और कृष्ण को मानने वाले। तो देखिए आपसे पूछेगा भक्त काल को कितने भागों में बांटा गया, दो भागों में, निर्गुण काव्यधारा, दूसरा सगुण काव्यधारा। निर्गुण काव्यधारा तो कितने भागों में बांटा, दो भागों में, संत काव्यधारा, सूफी काव्यधारा, इसको ज्ञानाश्रयी और प्रेमाश्रयी भी कहते हैं ना। और सगुण काव्यधारा को दो भागों में बांटते हैं, रामाश्रयी और कृष्णाश्रयी, ठीक है। चलिए तो पहले हम निर्गुण काव्यधारा देखते हैं, जिसको दोस्तों हम दो भागों में बांटेंगे, संत काव्यधारा और दोस्तों सूफी काव्यधारा। सूफी काव्यधारा को हम प्रेम मार्गी काव्यधारा बोलते हैं, है ना, और संत काव्यधारा को ज्ञान मार्गी बोलते हैं, ठीक है। चलिए अब दोस्तों यही चीज़ें देखिए, ये सेम चीज़ें आपके मृतक आश्रित दरोगा 2022 में पूछा गया कि हम दोस्तों निर्गुण काव्यधारा कितने भागों में बांटा गया, तो निर्गुण काव्यधारा दो भागों में बांटते हैं, संत काव्यधारा और सूफी काव्यधारा। तो ये देखिए क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछा गया। सगुण काव्यधारा को भी दो भागों में, राम भक्ति काव्यधारा, कृष्ण भक्ति काव्यधारा। चलिए अब निर्गुण काव्यधारा देखते हैं, इसको दो भागों में बांटते हैं। पहला है संत काव्यधारा, यानी कि इसको हम ज्ञानाश्रय भी कहते हैं। देखिए संत काव्यधारा को हम ज्ञानाश्रय भी कहते हैं, ठीक है, ज्ञानाश्रय भी हम संत काव्यधारा को बोलते हैं। तो हमने बताया कि देखिए निर्गुण काव्यधारा को हम सत्य काव्यधारा और सूफी काव्यधारा में बांटते हैं। अब वही पहला है संत काव्यधारा, इसको दोस्तों हम ज्ञानाश्रय भी कहते हैं, ठीक है, ज्ञानाश्रय बोलते हैं। आपको बता दें संत काव्यधारा को हम ज्ञानाश्रयी शाखा भी कहते हैं, आपसे पूछेगा तो बताना है, ठीक है। चलिए इसके बारे में जो इंपॉर्टेंट है उसके बारे में बात करेंगे। देखिए इसके जो है प्रशोस्ता कौन है, तो आपको बता दें कि चंद रामचंद्र शुक्ल ने इसको ज्ञानाश्रयी बोला है, ठीक है। संत काव्यधारा को रामचंद्र शुक्ल ने क्या बोला है, ज्ञानाश्रयी शाखा बोला है। वही हजारी प्रसाद ने निर्गुण भक्ति का बोला है, है ना। इस तरह से जो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है कि संत काव्यधारा के संत धारा काव्यधारा के प्रथम कवि कौन है। तो देखिए संत काव्यधारा के प्रथम कवि देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल और द्विवेदी ने कबीरदास को माना है। जो दोस्तों यही है ही है, ठीक, आपके लिए यही माने जाएंगे। जैसे गणपत गुप्त और दोस्तों राम कुमार वर्मा ने नामदेव को माना, बाकी सबने दोस्तों कबीर को माना है। जैसे आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने और राम स्वरूप चतुर्वेदी ने कबीर दास जी को इसका पहला कवि माना है, ठीक है। तो चलिए ये चीज़ें आपको याद रखना है बहुत ही शानदार तरीके से, ठीक है। चलिए अब देखिए एक चीज़ याद रखेंगे कि महानुभाव संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? चक्रधर है, ठीक। और वारकरी संप्रदाय के मूल प्रवर्तक दोस्तों पुंडलिक हैं, मगर दोस्तों किंतु कौन माने थे? संत ज्ञानेश्वर। दोस्तों ये वाला पूछा गया, वारकरी के प्रवर्तक कौन हो गए? संत ज्ञानेश्वर, ये याद रखना, ठीक है। अब संत काव्यधारा के जो प्रमुख कवि कौन कौन से हैं? संत काव्यधारा दोस्तों प्रमुख कवि कौन कौन से, जैसे कबीरदास है ना, इनके दोस्तों ये आप देखें गुरु देख लेंगे, गुरु का नाम ना, कबीरदास के रामानंद हो गए है ना, ये जुलाहा थे जाति से, और रैदास दोस्तों इनके भी रामानंद थे, जम्भनाथ हो गया, गोरखनाथ है ना। देखिए इसमें से आपको बता दें क्या क्या इंपॉर्टेंट, तो कबीरदास रैदास इनसे पूछा जाता है, ठीक है। और आपके गुरु नानक दोस्तों हो गए, ननकाना जिले में उनका जन्म होता, खत्री थे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना, जैसे मलूक दास दोस्तों पूछा जाता है तो मलूक दास का जन्म इलाहाबाद है ना, और ये भी खत्री थे जात से है ना। सुंदरदास ये बनिया थे दोस्तों, ठीक है। और धर्मदास और धन्ना दोस्तों ये आपके इसी इसी से थे, ठीक है। ये सारी चीज़ें देख लेंगे, जिसमें जो इंपॉर्टेंट वो मैं बता दे रहा हूँ, ठीक, इनको आपको याद नहीं रखना, ठीक ज़्यादा। चलिए अब आगे देखते हैं दोस्तों, कबीरदास के बारे में देख लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए कबीरदास की बात करते हैं, इनका जन्म कासिम हुआ, गुरु कौन है? रामानंद है, और जाति के जुलाहा है, पुत्र पुत्री कमाल कमाली, मगहर में इनकी मृत्यु हो गई, ठीक है। लोई इनकी पत्नी का नाम था। और याद रखेंगे निर्गुण भक्ति काव्य के प्रमुख कवि कौन हो? कबीरदास। ये आपके UP triple S C video में भी पूछा गया, ठीक है, याद रखेंगे, ठीक। और ये दोस्तों सिकंदर लोदी के समकालीन थे इनके गुरु, ठीक है। आपको पता है कि मुसलमानों के अनुसार कबीर के गुरु कौन थे? सूफी फकीर शेख तकी, जो कि सिकंदर लोदी के गुरु थे, ठीक है। और आपको बता दें कि कबीरदास की वाणी का संग्रह इनके शिष्य धर्मदास ने दोस्तों बीजक नामक उसमें किया था। और बीजक दोस्तों तीन भागों में किए गए, इनका साखी शब्द रामायणी के संग्रह को हम बीजक कहते हैं, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। इनके साखी शब्द रामायणी इनके तीन क्या हैं, रचनाएं हैं, जो कि बीजक नामक संग्रह में मिल जाएंगे आपको, ठीक है। चलिए अब देखिए इनकी जो भाषा की बात करते हैं तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे कि आ, श्याम सुंदर दास ने कबीरदास की भाषा पंचमेल खिचड़ी कही है, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा गया। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने दोस्तों इनकी भाषा सधुक्कड़ी बोला है, ये आपके UP triple S C video में भी पूछा गया, ठीक है। और हजारी प्रसाद द्विवेदी ने भाषा का डिक्टेटर इनको बोला, क्या बोला है? भाषा का डिक्टेटर बोला है दोस्तों, ये भी आपको याद रखना। उसके बाद उसके बाद दोस्तों रैदास आ जाएंगे, तो रैदास की बात करते हैं, कासिम जन्म दोस्तों मगहर में इनकी मृत्यु, ठीक है। रामानंद इनके गुरु थे, ये भी आपको याद रखना, ठीक है। चलिए अगला गुरु नानक देव दोस्तों, इनके बारे में तो आप जानते हो कि सिख समुदाय के क्या प्रवर्तक थे दोस्तों, ठीक है। इनके बारे में देखिए तो इनके बारे में भी ज़्यादा आपको जानना नहीं दोस्तों, ठीक है। चलिए तो ये चीज़ें आपको समझ आ, में आ गई होंगी बहुत ही शानदार तरीके से। अब देखिए यहाँ पे किसने कौन से पंथ के संप्रदाय के, देखिए जैसे कबीर पंथ के प्रवर्तक कौन हो गए? कबीरदास। सिख पंथ के प्रवर्तक दोस्तों गुरु नानक देव, है ना। बिश्नोई के दोस्तों जम्भनाथ, ये पूछा जाता है, ये वाला पूछा गया कई बार कि बिश्नोई संप्रदाय के दोस्तों संस्थापक कौन है? जम्भनाथ, है ना। तो ये देख लेंगे आप, कई बार इनसे एक आध क्वेश्चन आ ही जाते हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए ये आपके क्या हैं, रचनाएं हैं, मगर दोस्तों यहाँ से आपके क्वेश्चन बहुत कम पूछे जाते हैं, तो इसलिए इनको आपको याद नहीं करना है, ठीक है, इनको आपको याद नहीं करना है, ठीक है। तो संत काव्यधारा आप देख चुके होंगे, ठीक है। अब देखते हैं सूफी काव्यधारा, क्या देखते हैं? सूफी काव्यधारा। सूफी काव्यधारा दोस्तों आपको बता दें, देखिए ये प्रवर्तक भी हैं, है ना। सूफी संप्रदाय के संक्षिप्त रूपरेखा की बात करें तो चिश्ती संप्रदाय जिसके आदि प्रवर्तक कौन है? आबू अब्दुल्लाह चिश्ती। और दोस्तों भारत में इसके प्रवर्तक कौन है? मोइनुद्दीन चिश्ती। वहीं सुहरावर्दी संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? तो जलालुद्दीन। और कादरी के दोस्तों बंदगी है ना, मोहम्मद गौस भारत में, और नक्शबंदी संप्रदाय के बाकी गिल्लाह बैरग, है ना। तो ये आपको याद रखना थोड़ा सा, ठीक है। चलिए अब देखिए इसके दोस्तों प्रथम कवि की बात करते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। देखिए सूफी काव्यधारा का प्रथम कवि बहुत इंपॉर्टेंट पूछा था ना, तो आपसे पूछेगा सूफी काव्यधारा का प्रथम कवि कौन है? तो असाइत है। किसके अनुसार असाइत को माना गया? तो गणपत चंद्र गुप्त के अनुसार। और इनकी पहली रचना कौन सी है? हंसावली, ठीक है, याद रखेंगे। मुल्ला दाऊद किसके अनुसार है? तो राम कुमार वर्मा ने सूफी काव्यधारा का पहला कवि किसको माना? मुल्ला दाऊद। इनकी रचना कौन सी? चंदायन, बहुत इंपॉर्टेंट। और दोस्तों हजारी प्रसाद द्विवेदी ने किसको माना? ईश्वरदास को। इनकी रचना है सत्यवती कथा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने माना है दोस्तों कुतुबन को, इनकी रचना कौन है? मृगावती, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद कर लेनी है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब दोस्तों ये रचनाएं आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट, तो इसको तो याद ही रखना है कि कौन सी रचना किसकी है। असाइत की हंसावली, है ना, असाइत की क्या है? हंसावली, ठीक है। मुल्ला दाऊद की चंदायन, मुल्ला दाऊद की चंदायन दोस्तों, ठीक है। अब जो, जो मैं बताऊंगा दोस्तों वो जरूर याद रखना। ईश्वरदास की सत्यवती कथा, ईश्वरदास की सत्यवती कथा होगा। कुतुबन का मृगावती, देखिए कुतुबन है ना, मृग कहाँ मिलेंगे? वन में है ना, कुतुबन की मृगावती, ठीक है। मलिक मोहम्मद जायसी की क्या है? पद्मावत। मलिक मोहम्मद जायसी कौन सी रचना है? पद्मावत है। और मंझन की मधुमालती, मंझन मधुमालती की, है ना। और दोस्तों इतना याद रख लेंगे ना, मंझन मधुमालती वाला ये याद रख लेंगे दोस्तों आपका। और दोस्तों यहाँ पे आएंगे तो ये आपका उस्मान का क्या है? चित्रावली, उस्मान का चित्रावली और पुहकर का रसरतन हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों यहीं पे बात कर ले कासिम शाह की हंस जवाहिर, क्या? कासिम शाह की हंस जवाहिर और नूर मोहम्मद की इंद्रावती और दोस्तों अनुराग बांसुरी, इंद्रावती और अनुराग बांसुरी ये आपके लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। ये आपके लिए क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, ठीक है। मलिक मोहम्मद जायसी के बारे में आप जानते होंगे, पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम, है ना, और चित्ररेखा, कहरनामा, मसलानामा, है ना, ये कन्हावत, ये चीज़ें आपको आ, देख लेना एक बार, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में अमूमन पूछ ही लिए जाते हैं, ठीक है। तो साथियों ये चीज़ें आप देख चुके होंगे। तो आज हमने जो आपका निर्गुण काव्यधारा था इसको हमने बहुत ही शानदार तरीके से परिचित कर लिया है, देख लिया है। अगले वीडियो में हम देखेंगे दोस्तों सगुण काव्यधारा और उसको भी हम इसी तरीके से समाप्त कर देंगे। कैसी लगी वीडियो जरूर बताइएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you, love you all.